हेलो दोस्तों, नमस्कार। Omy Tech YouTube channel के माध्यम से समस्त EPS 95 pensioners भाई बंधु, आप सबका हमारे नए वीडियो में स्वागत है। दोस्तों, आप सबका कहना था कि एनएसी के टीम के द्वारा जो अथक संघर्ष और प्रयास करके गृह मंत्री अमित शाह जी के पास तक पहुंचकर उनको ज्ञापन दिया गया, उसका कोई पुख्ता सबूत या उसकी कोई तस्वीर है या नहीं। दोस्तों, आज पूरा पुख्ता सबूत और तस्वीर के साथ मैं यहाँ पे वीडियो लेके आया हूँ और आप सब तक मैं दिखाऊंगा एनएसी टीम के द्वारा कितना संघर्ष करने के बाद अपनी बात को गृह मंत्री अमित शाह जी के पास तक पहुंचाया गया है। माननीय CommanderAshok Rautji के निर्देशानुसार सांसदों, मंत्रियों को ज्ञापन देने के कार्यक्रम में आज लखनऊ टीम ने भारी सुरक्षा को पार कर अथक प्रयास से गृह मंत्री अमित शाह जी के पास पहुंचकर ज्ञापन देने और अपनी बात कहने में सफलता पाई है। ये पहली बार हुआ है जब गृह मंत्री अमित शाह जी तक EPS 95 pensioners के मुद्दे को एनएसी की टीम के द्वारा पहुंचाया गया है। आज बीजेपी का संकलन पत्र जारी करने का कार्यक्रम था, परंतु लला लता जी के देहांत के कारण शोक सभा पर कार्यक्रम 8 तारीख तक बढ़ा दिया गया। इस कारण अन्य केंद्रीय मंत्री भी लखनऊ में मौजूद थे, जिनमें से केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान जी से मुलाकात कर ज्ञापन दिया गया। उन्होंने कहा कि उनकी जानकारी में आप लोगों का मसला है, यानी कि पहले से ही उनके जानकारी में EPS 95 pensioners का मसला था, हम लोग भी प्रयास करेंगे। इनके द्वारा एक प्रकार से आश्वासन दिया गया। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि मुख्यमंत्री जी का सुरक्षा तोड़ा तोड़ते हुए किसी तरह उनके निकट पहुंचने पर ज्ञापन देने में भी सफलता नहीं हो पाए, सफल नहीं हो पाए। लेकिन मैं आपको बता दूं कि लखनऊ टीम के साथ हमारे श्री एस तिवारी, उमाकांत सिंह शामिल रहे। राजीव भटनागर मुख्य समन्वय मुख्यालय उत्तर प्रदेश। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा तस्वीरों को और तस्वीरों के माध्यम से आपको बताऊंगा। तस्वीरों को आप देख सकते हैं जहाँ पे भारी सुरक्षा आपको दिखाई दे रहा है। यहीं पे EPS 95 pensioners के लिए एनएसी के टीम के द्वारा अथक और संघर्ष प्रयास करके गृह मंत्री जी तक ज्ञापन सौंपा गया और साथ ही साथ जो नेता मंत्री मिनिस्टर और भी साथ में थे उन्हें भी इस बात का आकलन अवलोकन कराया गया EPS 95 pensioners कितने दुखी और कितने बाधित हैं, क्योंकि उन्हें बहुत ही कम pension मिल रहा है। तदुपरांत उनके तरफ से भी एनएसी के टीम को आश्वासन दिया गया कि यह मामला पहले से ही उनको उनके पास है और उस पर चर्चाएं हो रही हैं। बहुत ही जल्द EPS 95 pensioners की pension में वृद्धि की जाएगी। सामने लगी इस तस्वीर को आप देख सकते हैं, समस्त EPS 95 pensioners के चेहरे पे एक हंसी है, एक खुशी है और एक अलग ही अनुभव है, क्योंकि गृह मंत्री जी तक स्वयं EPS 95 pensioners का ज्ञापन पहुंच चुका है। यानी कि अब जितने भी EPS 95 pensioners हैं उन्हें पूर्ण रूप से आशा और विश्वास है कि गृह मंत्री जी उनके लिए कुछ न कुछ ऐसा कदम उठाएंगे ताकि समस्त EPS 95 pensioners इस बात का उम्मीद लगा रहे हैं कि गृह मंत्री जी के द्वारा ऐसा कदम उठाया जाएगा कि EPS 95 pensioners की जो pension है उसमें बढ़ोतरी होगी। आप देख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी भी उपस्थित हैं और इन्हें भी ज्ञापन दिया गया है और EPS EPS 95 pension की वृद्धि को लेके बहुत ही महत्वपूर्ण कदम इनके द्वारा भी उठाया जा रहा है। बहरहाल मैं आपको बता दूं कि योगी आदित्यनाथ जी जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, उनके द्वारा EPS 95 pensioners को पहले भी आश्वासन दिया जा चुका है। साथ ही साथ इस बार भी पूर्ण रूप से आश्वासन मिला है कि समस्त EPS 95 pensioners की pension का मुद्दा उनके पास है और उस पर वो कार्य कर रहे हैं। बहुत ही जल्द EPS 95 pensioners के मुद्दे को वो आगे बढ़ाएंगे और EPS 95 pensioners की pension को में वृद्धि भी कराएंगे। तो दोस्तों, आज का जो मुख्य रूप से समाचार था, आज का जो मुख्य रूप से अपडेट था, यही था। चलिए दोस्तों, मिलते हैं किसी नए वीडियो में और नए अपडेट में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।